नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Aagam Singh Sisodiya. Kashmir में आप सभी का स्वागत है। अगर आप कश्मीर घूमने का टूर प्लान बना रहे हैं तो आपके पास दो ऑप्शंस हैं। पहला ऑप्शन कि आप सारे अरेंजमेंट स्वयं करें और कश्मीर घूमें, इसके लिए आपको इन इलाकों की जानकारी होना बेहद ज़रूरी है। और दूसरा ऑप्शन है जो कि आपके लिए बहुत ही किफ़ायती और आरामदायक हो सकता है, वो है ट्रैवल पैकेज लेने का, जिसमें कि आपको कोई भी अरेंजमेंट स्वयं नहीं करना होता। सारे arrangement travel company, travel agency आपके लिए करके देती हैं, जिससे कि आप अपने कश्मीर ट्रिप को बड़े आराम से, बड़े मज़े से एंजॉय कर सकते हैं बिना किसी स्ट्रेस के। तो इन्हीं बेनिफिट्स को देखते हुए हमने भी एक ट्रैवल पैकेज बुक किया है प्रिया ट्रैवल्स के साथ, जिसका ड्यूरेशन है 5 नाइट्स 6 डेज़ का, जिसमें कि हम घूमेंगे गुलमर्ग, सोनमर्ग, pahalgam और srinagar। और हमने जो ये पैकेज बुक किया है प्रिया ट्रैवल्स के साथ किया है, जिनके ओनर अभी हमारे साथ ही हैं विशु सर। और ये पैकेज हमें कितने का पड़ा, इसमें क्या क्या चीज़ें इंक्लूडेड है, ये सारी जानकारी हम आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन आइए पहले मिलकर एक्सप्लोर करते हैं Kashmir.
Kashmir tour के दौरान जिन स्थानों को हम घूमेंगे उनका सीक्वल कुछ इस तरह से होगा कि सबसे पहले हम एक्सप्लोर करेंगे गुलमर्ग को और वहाँ पर चलेंगे फेज़ 2 तक, जो कि गुलमर्ग का सबसे हाईएस्ट पॉइंट है। गुलमर्ग के बाद हम चलेंगे सोनमर्ग के लिए, जो कि थाजीवास ग्लेशियर के लिए मशहूर है और यहाँ पर और भी कई सारे टूरिस्टिक पॉइंट्स हैं। सोनमर्ग के बाद हम एक्सप्लोर करेंगे srinagar को, जो कि मशहूर है शिकारा राइड के लिए, जो कि डल झील में होती है। और srinagar में और भी कई सारे स्थान हैं, जैसे कि मुगल गार्डन, परी महल और भी कई सारे स्थान हैं जिन्हें भी हम साथ में देखेंगे। srinagar के बाद हम चलेंगे pahalgam के लिए, जहां पर हम देखेंगे आरू वैली, बेताब वैली और चंदनवाड़ी को। लेकिन बस इतना ही नहीं, kashmir tour के दौरान और भी कई सारे स्थान हैं जिन्हें हम एक्सप्लोर करेंगे। आज है हमारे इस ट्रिप का पहला दिन। हम पहुंच चुके हैं जम्मू तवी रेलवे स्टेशन, जो कि जम्मू का प्रमुख रेलवे स्टेशन है। और यहाँ पर पहुंचने के बाद हमारे एक्चुअल टूर पैकेज की शुरुआत होती है। हमें लेने आ चुकी है गाड़ी, जो कि हमारे टूर पैकेज में शामिल है, और अब इसी गाड़ी के साथ हम कश्मीर के सभी स्थानों को घूमेंगे। जम्मू से srinagar जाने का रास्ता लगभग 250 किलोमीटर्स का है और इस रास्ते को पार करने में हमें लगभग 6 से 8 घंटे का समय लगता है। पुराने समय में srinagar पहुंचने में काफ़ी ज़्यादा समय लगा करता था, क्योंकि पहले हाईवेज़ और टनल्स नहीं हुआ करती थी, लेकिन आज की डेट में ये जो रास्ता है ये बहुत ही अच्छा बना दिया गया है और रास्ते में कई सारी लंबी लंबी टनल्स हैं जिनसे होकर हम गुजरते हैं और इन टनल्स की वजह से और हाईवेज़ की वजह से बहुत ज़्यादा सहूलियत हो गई है। और इन सभी टनल्स में से सबसे बड़ी टनल है डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी टनल, जिसकी लंबाई है लगभग 9 से 10 किलोमीटर्स की, जिससे कि श्रीनगर पहुंचना और भी आसान हो गया है।
तो फाइनली अब हम पहुंच चुके हैं श्रीनगर में। रास्ता थोड़ा लंबा था लेकिन बेहद खूबसूरत था। और श्रीनगर में जिस होटल में हम रुकने वाले हैं उस होटल का रूम मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये रूम वाकई में काफ़ी लग्जीरियस रूम है और इसमें सारी सुविधाएं हैं जो कि एक रूम में होनी चाहिए। आप यहाँ देख सकते हैं जैसे कि ये कश्मीर बहुत ज़्यादा ठंडा होता है तो यहाँ हॉट एसी की सुविधा दी गई है। ये जो एसी है गर्म हवा वाला एसी है और साथ ही अभी हमने ट्रिपल शेयरिंग वाला ये रूम लिया है और इसमें टेलीविज़न है और इसका जो रूम का डेकोर है वो भी काफ़ी अच्छा है। और साथ ही मैं आपको इसका टॉयलेट एरिया भी दिखाना चाहूँगा। ये जो रूम का टॉयलेट एरिया भी काफ़ी नीट एंड क्लीन है, बिल्कुल साफ़ सुथरा है। अंदर भी गीज़र वगैरह की सुविधा दी गई है, जैसे कि आप देख सकते हैं गीज़र की सुविधा है। और मतलब ये जो रूम है, मैं अगर इसको बोलूँ तो ये काफ़ी अच्छा मतलब वेल मेंटेन्ड रूम है, सारी सुविधाएं इसमें अवेलेबल हैं।
होटल रूम में चेक इन करने के बाद अब हम आ चुके हैं डिनर के लिए डाइनिंग एरिया में। और डिनर के बारे में एक इम्पॉर्टेंट चीज़ बताना चाहूँगा कि डिनर हमारा टूर पैकेज में शामिल है। आज है हमारे इस ट्रिप का दूसरा दिन, हमारा ब्रेकफास्ट हो चुका है और अब हम चल रहे हैं गुलमर्ग के लिए, जिसका डिस्टेंस श्रीनगर से लगभग 50 किलोमीटर्स का है।
तो फाइनली अब हम पहुंच चुके हैं गुलमर्ग में और आप हमारे पीछे इस नज़ारे को देख सकते हैं। ये पूरा नज़ारा बर्फ़ से ढका हुआ है, साइड में है कई सारे पेड़ और ये एक व्यू पॉइंट है और एक सेल्फी पॉइंट है जहां पर लिखा हुआ है गुलमर्ग। और हमको जाना है गंडोला राइड करने के लिए उस जगह पर। वहाँ पीछे एक पॉइंट बना हुआ है जहां से केबल कार के थ्रू ऊपर ले जाया जाता है। लेकिन इससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, गुलमर्ग जो शब्द है ये दो शब्दों के मेल से बना हुआ है, गुल और मर्ग। गुल का मतलब होता है फूल और मर्ग का मतलब होता है मैदान। तो फूलों का मैदान, इसे गुलमर्ग कहा जाता है। अब हम चल रहे हैं गोंडोला राइड के लिए, जो कि केबल कार की राइड होती है जो कि हमको ऊपर लेके जाती है पहाड़ पर। लेकिन वहाँ तक जाने के लिए हमें लगभग 1 किलोमीटर का रास्ता पैदल पार करना होता है। ये पॉइंट है जहाँ तक आपकी गाड़ियाँ आती हैं और गाड़ियों की पार्किंग यहीं पर हो जाती है।
तो लगभग 1-1.5 किलोमीटर के वॉक के बाद अब हम पहुंच चुके हैं गंडोला राइड के मेन पॉइंट पर। ये जो हट आप देख रहे हैं, जो बड़ा सा मकान यहाँ पर बना हुआ है वुडन फॉर्म में, यही है गंडोला राइड का स्टार्टिंग पॉइंट। और यहाँ बाहर कुछ इस तरह से बड़ी लाइन लगती है, मतलब जब आप यहाँ आएंगे तो थोड़ा टाइम से पहले अगर आप आ जाते हैं तो लाइन थोड़ा आप मैनेज कर सकते हैं, थोड़ा सा आगे जा सकते हैं। लेकिन अगर आप ऑन टाइम आते हैं तो ऐसा हो सकता है कि आपको बड़ी लाइन का सामना करना पड़े।
गोंडोला राइड पर जाने से पहले यहाँ पर एक स्पेशल नोटिस लगा है, जिसे आप यहाँ पढ़ भी सकते हैं, जिसमें साफ-साफ मेंशन किया गया है कि जिन व्यक्तियों को दिल की बीमारी है या अस्थमा है वो सेकंड फेज़ तक न जाएं, क्योंकि सेकंड फेज़ की हाइट काफ़ी ज़्यादा है, 13,800 फीट की ऊंचाई है और वहाँ पर ऑक्सीजन लेवल कम हो जाता है। तो ऐसे पेशेंट्स के लिए लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन क्रिएट हो सकती है ऊपर जाने के लिए। तो सेकंड फेज़ आप न जाएं अगर आपको इस तरह की बीमारी है।
तो फाइनली हम केबल कार के अंदर आ चुके हैं। ये हमारी गंडोला राइड स्टार्ट हो चुकी है। काफ़ी मशक्क़त लगी यहाँ तक पहुँचने के लिए, लगभग 2.5 से 3 घंटा लग गया। और एक केबल कार के अंदर 6 व्यक्तियों को बिठाया जाता है, 6 व्यक्ति होते हैं। अभी यहाँ पर हमारे साथ काफ़ी सारे मेंबर्स हैं, तो उनके साथ मैं इंट्रोड्यूस कराना चाहूँगा। और यहाँ पीछे से देख सकते हैं हम कि स्नो काफ़ी ज़्यादा है और काफ़ी ज़्यादा हाइट पर हम जाते जा रहे हैं। यहाँ से जो व्यू नज़र आता है वो बहुत ही खूबसूरत है।
अभी जो हम गोंडोला राइड कर रहे हैं इसे हम लोकल लैंग्वेज में केबल कार या उड़न खटोला कहते हैं।
जो फ़ेज़ 1 का टिकट होता है वो 810 रुपये का होता है और जो फ़ेज़ 2 का टिकट होता है वो लगभग 1000 रुपये का होता है। 1010 रुपये कुछ चार्ज लगता है वो फ़ेज़ 2 के लिए। और दोनों के लिए जो केबल कार है आपको चेंज करनी पड़ती है ऊपर जा कर के। अभी हम फ़ेज़ 1 पर पहुंचे हैं और इसका नाम है कंगोरी फ़ेज़ 1। और इसकी हाइट की अगर बात करें तो 3050 meters, it's not in feet, it's in metre. तो अगर इसको फीट में आप करके देखेंगे तो लगभग 9000 के लगभग या 10,000 के लगभग फीट इसकी है। इतनी ऊंचाई पर हम आ चुके हैं। और यहाँ से मैं आपको थोड़े अभी बहुत ही खूबसूरत नज़ारे दिखाने वाला हूँ, क्योंकि स्की का बहुत अच्छा ग्राउंड है यहाँ पर। फ़ेज़ 1 पर काफ़ी सारी एडवेंचर एक्टिविटीज़ होती हैं जिनका मज़ा भी आप यहाँ ले सकते हैं। जैसे कि आप स्कीइंग यहाँ पर कर सकते हैं। स्कीइंग की जो एक्टिविटी है काफ़ी मज़ेदार होती है और जब पहली बार आप स्कीइंग करते हैं तो आप काफ़ी सारे गिरते पड़ते हैं और ये एक अलग ही अनुभव होता है, अलग ही एक्सपीरियंस होता है। तो अब मैं जा रहा हूँ फ़ेज़ 2 के लिए। फ़ेज़ 2 के लिए ज़्यादा लाइंस यहाँ पर लगती नहीं है, लेकिन फ़ेज़ 2 में भी 6 जने ही जाते हैं एक केबल कार के अंदर। और फ़ेज़ 2 की हाइट फ़ेज़ 1 से काफ़ी ज़्यादा है और काफ़ी ऊंचाई पर हम पहुँचने वाले हैं।
तो अब हम फेज़ 2 पर पहुंच चुके हैं और यहाँ पर पहुंचने के बाद एक बोर्ड लगा हुआ है जिसका नाम है अफरवत। अफरवत इस पीक का नाम है, यानी कि फ़ेज़ 2 का नाम है। और यहाँ का जो एल्टीट्यूड है वो है 3950, जिसको अगर फीट में अगर बात करें तो ये लगभग 13,800 फीट के लगभग होता है, जैसे कि नीचे भी इंफॉर्मेशन लिखी हुई थी इस बारे में। तो फाइनली अब मैं पहुंच चुका हूं फ़ेज़ 2 के मेन व्यू पॉइंट पर। यहाँ से आप देख सकते हैं मेरे पीछे पहाड़ ही पहाड़ हैं जो कि बर्फ़ से ढके हुए हैं। और जिस जगह मैं खड़ा हूँ यहाँ पर इतनी ज़्यादा बर्फ़ है जो कि लगभग 10 फीट से ऊपर बर्फ़ है। और पीछे की साइड तो जो बर्फ़ का लेवल है वो बढ़ता ही जा रहा है। आपको मेरी आवाज़ में सांस फूलती हुई नज़र आ रही होगी, ऐसा इस वजह से है क्योंकि अगर आप यहाँ थोड़ा बहुत भी चलेंगे तो आपकी सांस फूल जाएगी। यहाँ ऑक्सीजन की थोड़ा सा कमी हो जाती है क्योंकि एल्टीट्यूड बहुत ज़्यादा है। लगभग 13,800 फीट की ऊंचाई पर अभी मैं हूँ और यहाँ से जो आप नज़ारा देख रहे हैं वो बहुत ही खूबसूरत है। ये नज़ारा मतलब टॉप ऑफ the view है, ऐसा नज़ारा आपको कहीं और से नज़र नहीं आएगा। थोड़ी मशक्क़त हुई यहाँ तक आने के लिए, लेकिन जो नज़ारा है वाकई में बहुत खूबसूरत है। फेज़ 2 पर जब आप आएंगे तो आपको इतनी ज़्यादा बर्फ़ मिलेगी कि वो आपके इन जूतों में, इन बूट्स में चली जाएगी। तो अगर आपके बूट्स में स्नो चली जाती है तो उनको इस तरह से झाड़ लें, क्योंकि अगर ये स्नो अंदर जाके पिघलेगी तो आपको बहुत ज़्यादा दर्द का सामना करना पड़ सकता है और इससे आपके पैर गल सकते हैं। तो जूतों से इस तरह से आप बर्फ़ को बाहर ज़रूर निकाल लें। फेज़ 2 पर जब आप आते हैं तो कुछ इस तरह से बैठकर आप इन खूबसूरत नज़ारों को निहार सकते हैं, इन खूबसूरत वादियों का आनंद उठा सकते हैं। जैसा कि कहा जाता है धरती पर अगर कहीं स्वर्ग है तो वो कश्मीर में है, लेकिन कश्मीर की इन जगहों पर आकर आपको एक्चुअल में फ़ील होगा कि आप एक्चुअल में जन्नत में आए हैं, एक्चुअल में स्वर्ग में आए हैं। और ये नज़ारे आपको फ़ील कराते हैं एक्चुअल में कि आप स्वर्ग में बैठकर स्वर्ग को निहार रहे हैं।
Gulmarg में आप हेलीकॉप्टर राइड भी ले सकते हैं। ये राइड दो तरह से ली जा सकती है। पहला कि आप हेलीकॉप्टर की सहायता से फेज़ 2 तक जाएं और वापस आएं। इसका चार्ज लगता है 13,000 पर पर्सन के हिसाब से। और दूसरी राइड होती है जिसमें कि हेलीकॉप्टर आपको ऊंचाई तक लेकर जाता है और वहां से एरियल साइट सीन करा करके आपको कुछ ही मिनटों में नीचे ले आता है। इसका चार्ज लगता है 7,500 रुपये पर पर्सन के हिसाब से। शाम के समय गुलमर्ग में एक अलग ही नज़ारा बन जाता है। दूर देखो तो गोल्डन पहाड़ नज़र आते हैं और पास देखो तो कई सारी हट्स नज़र आती हैं जो कि इस नज़ारे को और भी खूबसूरत बना देती हैं। आज है हमारे इस ट्रिप का तीसरा दिन। हमारा ब्रेकफास्ट रेडी हो चुका है। ब्रेकफास्ट और डिनर हमारे टूर पैकेज में शामिल होते हैं। और अब ब्रेकफास्ट करने के बाद हम चल रहे हैं सोनमर्ग के लिए, जिसका डिस्टेंस श्रीनगर से लगभग 80 किलोमीटर्स का है।
तो फाइनली अब इन खूबसूरत नज़ारों को देखते हुए हम पहुंच चुके हैं सोनमर्ग। और यहाँ पर आकर आप देखेंगे तो बर्फ़ की बड़ी बड़ी लेयर्स आपको नज़र आएंगी। रास्ते में हमने देखी थी कि बर्फ़ कम मात्रा में थी, लेकिन जब सोनमर्ग हम पहुंच जाते हैं तो यहाँ पर दूर दूर तक सिर्फ बर्फ़ ही बर्फ़ हमें नज़र आती है। और यहाँ पर कई सारी एडवेंचर एक्टिविटीज़ भी होती हैं। ये एक्टिविटीज़ क्या क्या हैं और इनके चार्जेस क्या हैं, ये भी हम आपको कुछ ही देर में क्लियर करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपको बताते हैं कि सोनमर्ग में जो फेमस टूरिस्ट प्लेसेस हैं वो कौन कौन सी हैं। यहाँ पर एक बोर्ड लगा हुआ है जिस पे लिखा हुआ अट्रैक्शंस। जो सबसे इम्पॉर्टेंट अट्रैक्शन है वो है थाजीवास ग्लेशियर, जिसे थाजवास ग्लेशियर भी बोलते हैं, जो कि यहाँ से लगभग 7 किलोमीटर दूर है। यानी कि 7 किलोमीटर इसी रास्ते से होते हुए आपको आगे जाना होता है। वैसे पोनीज़ जो घोड़े होते हैं यहाँ पे वो चलते हैं, उनकी रेट्स वगैरह भी मैं आपको बताऊँगा। लेकिन ये सारे प्लेसेस हैं जो कि आप सोनमर्ग में देख सकते हैं। तो चलिए अब जानते हैं कि सोनमर्ग में आप किस तरह की एडवेंचर एक्टिविटीज़ का मज़ा ले सकते हैं। जो सबसे अच्छी एडवेंचर एक्टिविटी यहाँ पर है वो है स्नो बाइक की। कुछ इस तरह की स्नो बाइक होती है जो कि बर्फ़ में चलती हैं। मतलब अगर आप सोनमर्ग आ रहे हैं और आपको यहाँ पर बर्फ़ मिल रही है तो ये एक्टिविटी आपके लिए बहुत मज़ेदार हो सकती है। और लेकिन इसका चार्ज मैं आपको क्लियर करना चाहूँगा, इसका चार्ज है 2400 रुपये पर पर्सन का, और इस एक घंटे का चार्ज है।
यानी कि ये जो पूरा एरिया आप देख रहे हैं, इस तरह से ये स्नो बाइक चलाई जाती है। और इस एरिया में मतलब पूरी बर्फ़ वाला एरिया जो होता है, इसमें कहीं पर भी आप ले जा सकते हैं उस स्नो बाइक को, लेकिन आप नहीं चला सकते, आप भी चला सकते हैं लेकिन पीछे एक गाइड भी रहता है जो मतलब दो आदमी की ये बाइक होती है और इसको इस तरह से बर्फ़ के अंदर चलाया जाता है। लगभग 1 घंटे का यह समय होता है और इसका चार्ज है 2400 रुपये पर पर्सन का। और दूसरी एक्टिविटी जो सोनमर्ग में आप कर सकते हैं वो है स्लेज गाड़ी की। कुछ इस तरह की ये हाथ गाड़ी होती है, इसको एक व्यक्ति ऊपर तक खींच कर लेके जाते हैं, फिर यहाँ पर पीछे की साइड तो पैसेंजर बैठते हैं, यानी कि जो आप टूरिस्ट हो वो बैठते हैं, और आगे की साइड जो इनके ड्राइवर होते हैं वो बैठते हैं और आगे से इसको गुड़काते हुए नीचे की तरफ लाते हैं, मतलब ढलान पे लेके आते हैं। तो ये एक भी काफ़ी अच्छा एडवेंचर है जो कि आप यहाँ कर सकते हैं। इसका पर पॉइंट का चार्ज लगभग 400 से 500 रुपये लगता है, लेकिन अगर आप आगे पॉइंट बढ़ाते हैं या फिर टाइम बढ़ाते हैं तो उसके हिसाब से इसके चार्जेस बढ़ सकते हैं। तो इसका भी एडवेंचर आप ले सकते हैं। और जो सोनमर्ग का सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है वो है थाजवास ग्लेशियर, और उसकी लोकेशन की जानकारी मैं आपको थोड़ा सा देना चाहूँगा। यहाँ आप पीछे जो हमारे पीछे पहाड़ देख पा रहे हैं, उस पहाड़ के जस्ट पीछे की साइड अगर जाते हैं तो वो है थाजवास ग्लेशियर। लेकिन अगर यहाँ से बाय वॉक डिस्टेंस की बात करूँ तो थाजवास ग्लेशियर का डिस्टेंस है 7 किलोमीटर का। 7 किलोमीटर्स हमें या तो आप बाय वॉक जाइए, बाय वॉक थोड़ा मुश्किल रहता है, या फिर यहाँ पर जो घोड़े होते हैं, जो खच्चर होते हैं वो चलते हैं। लेकिन फ़िलहाल snowfall का टाइम है तो यहाँ पर जो खच्चर हैं, जो घोड़े हैं वो नहीं चल रहे हैं। यहाँ पर सिर्फ ये स्नो बाइक चलती है जो कि थाजवास ग्लेशियर प्रॉपरली नहीं जाती हैं, ये एक ऊपर पॉइंट है वहाँ तक लेके जाती हैं। लेकिन ये जो स्लेज वाले पॉइंट्स हैं ये आपको कुछ पॉइंट्स कवर कराते हैं। जो स्लेज वाली गाड़ियां हैं, एक तो बजरंगी भाईजान की जो मूवी की शूटिंग हुई थी वो वाला पॉइंट आपको कवर कराते हैं। एक ये पॉइंट कवर करवाते हैं सत्ते पर सत्ता एक मूवी थी, उसका जो शूटिंग पॉइंट था वो ये कवर करवाते हैं। और एक और पॉइंट है, मतलब ये 3 पॉइंट कवर करवाते हैं। तो इनके साथ आप जा सकते हैं ऊपर के लिए। लेकिन थाजवास ग्लेशियर अगर आपको जाना है तो उसमें जो घोड़ों का चार्ज लगता है उसके अगर बात करूँ तो 1400 रुपये पर पर्सन का चार्ज होता है एक व्यक्ति के लिए, मतलब 7 किलोमीटर जाना, 7 किलोमीटर वापस आना। तो इसमें आपको टाइम भी काफ़ी लग सकता है, लेकिन वो काफ़ी अच्छी जगह है। जब snowfall नहीं होती है यहाँ पे स्नो का टाइम नहीं होता, तो उस दौरान थाजवास ग्लेशियर में आपको स्नो मिलती है, तो वहाँ पर आप जाकर एंजॉय कर सकते हैं।
तो अभी हमने सोनमर्ग में एक एक्टिविटी चूज़ की है जिसका नाम है स्लेज गाड़ी। अभी स्लेज को ऊपर की ओर लेके जाया जा रहा है इस तरह से। यहाँ पे व्यक्ति ही इसको खींचते हैं और एक व्यक्ति हेल्पर के रूप में इसमें धक्का देते हैं और ये ऊपर ले जाते हैं और फिर ऊपर पे हमारे 3 पॉइंट कवर करवाएंगे। और 3 पॉइंट कौन कौन से?
3 पॉइंट तोता मोड़ है, बजरंगी भाईजान है और सते पे सता।
अच्छा, 3 पॉइंट हैं जो कि हम वहाँ पे कवर करेंगे और फिर वहाँ से नीचे ढलान की ओर लेके आएंगे।
3 पॉइंट है। फिर वहाँ से ढलान में रेस में वापस
अच्छा, ये मतलब ढलान यहाँ से ऊपर पहाड़ पे चढ़ के एक तरह से, तो पहाड़ से ढलान करते हुए हम नीचे की तरफ मतलब रसकते हुए आएंगे, जो कि काफ़ी एडवेंचर एक्टिविटीज़ है।
0 से लेकर 100 की स्पीड में।
तो 0 से लेकर 100 की स्पीड पर आते हैं, तो काफ़ी अच्छा एडवेंचर है। आगे चलते हैं और पॉइंट्स को भी देखेंगे और फिर नीचे आएंगे। सोनमर्ग में स्लेज राइड को करते हुए अब हम पहुंच चुके हैं अपने सबसे पहले पॉइंट पर, जिसका नाम है तोता पॉइंट। अब इसे तोता पॉइंट क्यों कहा जाता है ये तो हमें नहीं मालूम, लेकिन ये पॉइंट यहाँ के जो स्की वाली लाइनिंग है उसके लिए फेमस है, क्योंकि यहाँ से आप देखेंगे तो जो लोग स्कीइंग करते हैं उनके लिए यहाँ से ऊपर जाने के लिए एक रोप बनाई गई है, इसके थ्रू वो ऊपर की ओर जाते हैं, तो इस वजह से ये फेमस है। और यहाँ से भी जो व्यू नज़र आता है वो बहुत ही खूबसूरत है। सोनमर्ग में स्लेज राइड करते हुए अब हम दूसरे इम्पॉर्टेंट पॉइंट पर पहुंच चुके हैं, जो कि है बजरंगी भाईजान पॉइंट। इसे बजरंगी भाईजान पॉइंट इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि जो सलमान खान की मूवी थी बजरंगी भाईजान, उसके एक सीन की शूटिंग यहाँ पर हुई थी, जो मुन्नी को बॉर्डर क्रॉस करा के भारत से पाकिस्तान वाला भेजते हैं, वो वाला सीन यहाँ पर शूट हुआ था। यहाँ पर एक नाला होता है, एक्चुअल में अभी snowfall की वजह से वो नाला ढक गया है, लेकिन वो जो नाला है वो यही है। और ये जो बॉर्डर दिखाई गई है इसे ही मूवी के अंदर भारत पाकिस्तान के बॉर्डर दर्शाया गया था। तो इस पॉइंट पर वो शूटिंग हुई थी, इस वजह से इस पॉइंट का नाम बजरंगी भाईजान पॉइंट रखा गया है। तो अब हम पहुंच चुके हैं अपने तीसरे पॉइंट पर, जिसका नाम है सत्ते पे सत्ता पॉइंट। एक्चुअल में यहाँ पर एक मूवी की शूटिंग हुई थी जिसका नाम है सत्ते पे सत्ता, अमिताभ बच्चन वाली, जिसमें वो 7 भाई रहते हैं। और यहाँ पर जिस सीन की शूटिंग की गई थी वो सीन है कि जब 7 भाइयों में से 2 भाई झरने में पानी लेने जाते हैं और वो सीन यहाँ पर शूट किया गया है, तो उस वजह से इस पॉइंट का नाम सत्ते पे सत्ता रखा गया है। और यहाँ पर जो पीछे आप ग्लेशियर देख पा रहे हैं, ग्लेशियर मतलब होता है जमी हुई बर्फ़ जो कि बहुत ज़्यादा सॉलिडिफाई हो जाती है, तो वो जो बर्फ़ है वो थाजवास ग्लेशियर की बर्फ़ नज़र आ रही है। थाजवास ग्लेशियर वैसे तो पीछे घूम कर जाया जाता है एक्चुअल व्यू पॉइंट के लिए, लेकिन अगर आप यहाँ से भी देखना चाहें तो थाजवास ग्लेशियर को यहाँ से देख सकते हैं।
तो अभी सोनमर्ग के टॉप मोस्ट पॉइंट पर हमें कुछ टूरिस्ट नज़र आए हैं, उनसे मैं जानना चाहूँगा कि उनका एक्सपीरियंस कैसा रहा सोनमर्ग में। सर नमस्ते।
नमस्ते।
नमस्ते मैम, आपको कैसा लग रहा है अभी यहाँ आकर?
नमस्ते।
यहाँ आके तो बहुत अच्छा लग रहा है, मुझे यहाँ आके फील हो रहा है कि हम लोग को स्विट्ज़रलैंड जाने की क्या ज़रूरत है, जब हमारे इंडिया में इतनी ब्यूटीफुल प्लेसेस अवेलेबल हैं, तो आदमी पता नहीं क्यों बाहर घूमने जाता है।
जी जी जी
हमको अपने इंडियन टूरिज्म को बढ़ावा देना चाहिए, एक्सप्लोर करनी चाहिए ये सब चीज़ें, तो it's feeling good.
जी। Ma'am आपका क्या एक्सपीरियंस है?
मेरा भी सेम ही है भैया। इंडियन जब इतना ज़्यादा कल्चर डेवलप कर रहा है अपनी, तो फिर बाहर जाने की क्या ज़रूरत है, जब सारी चीज़ें इंडिया में अवेलेबल हैं तो फिर यहीं रहो, यहीं एक्सप्लोर करो।
जी जी जी। और आप कहाँ से आए हैं?
जी, हम एमपी से।
अच्छा, एमपी से। एमपी में कहाँ से?
ग्वालियर से आए हम लोग।
अच्छा, ग्वालियर से आए हैं। तो अभी पूरा
नहीं, अभी हमारी रिसेंट शादी हुई है अभी <laughs> 31 जैन
अच्छा,
हाँ
को।
मतलब हनीमून ट्रिप पे हैं।
तो
हाँ हाँ हाँ
अच्छा, तो बहुत बढ़िया डेस्टिनेशन है और कितनी अच्छी जगह पे आप आए हैं।
<laughs>
हाँ, और क्या।
और हैप्पी है, मतलब happy marriage,
thank you, thank you.
Thank you.
आपको बधाई हो।
Thank.
और अभी आगे गुलमर्ग सोनमर्ग आगे भी जाएंगे?
हाँ,
अभी जाएंगे आज,
जाएंगे?
जाएंगे।
ये फर्स्ट, कल दूध पत्री होकर आए थे, आज सोनमर्ग आए, अभी गुलमर्ग और पहलगाम जाना है।
अच्छा, फर्स्ट डे आज। अच्छा, ओके ओके। आपका भी पैकेज है?
हाँ, पैकेज
हाँ।
तो मतलब पैकेज कैसा रहा, मतलब पैकेज से एक्सपीरियंस ठीक रहता
लिया हुआ।
नहीं,
है?
नहीं, बहुत अच्छा है, हमारा जो ट्रैवल एजेंसी है काफ़ी अच्छी है, और मतलब पैसे भी रीजनेबल ही लिए हैं,
बहुत अच्छा है।
जी।
होटल्स भी बहुत अच्छे दिए हैं हम लोग को।
मतलब ये अपन को एक तरह से वो फैसिलिटी हो जाती है कि
हाँ बहुत, मतलब आप अगर खुद से बुक करके आएंगे तो मुझे नहीं लगता आप ज़्यादा ही खर्च करेंगे और ज़्यादा अच्छा नहीं कर पाएंगे फर्स्ट टाइम।
जी। हाँ
और फिर वो बहुत ज़्यादा हेक्टिक हो जाता है कि आप जाओ और ट्रैवल बुक करो और इधर उधर भागो।
हाँ हाँ, सारी जिम्मेदारी खुद पे ही आ जाती है
हाँ।
हाँ,
कि भाई सारी माथा फोड़ी करो। लेकिन ये सुविधाजनक है, मतलब
सुविधाजनक है।
हाँ।
पैकेज बेटर है अगर खुद के आने से ज़्यादा। मतलब जी।
मैं पैकेज को बेटर समझता हूँ, क्योंकि अगर मैं खुद से भी बुक करता तो मैंने अंदाज़ा लगाया था ऑलमोस्ट बचते भी तो 2-4 हज़ार रुपये बचते, कोई अंतर नहीं पड़ता।
हाँ हाँ, और उसमें भी परेशानी का सामना करना पड़ता।
लेकिन हमारे पैकेज में होटल्स दिए, उसने ब्रेकफास्ट दे रहा है, डिनर दे रहा है, बहुत अच्छा ब्रेकफास्ट दे रहा है।
जी
मैं तो बड़ा खुश हूँ, मतलब इतना अच्छा नॉर्थ इंडियन फूड मिला है जिसकी कोई वो नहीं है।
जी। हाँ हाँ, मतलब सही बात है। Thank you ma'am, thank you sir.
तो thank you.
Okay.
आपको भी मेरी तरफ से भी बहुत बहुत बधाई हो आपको।
Thank you aunty. Sonamarg market के सामने ही एक इंटरेस्टिंग स्थान भी बना हुआ है अमरनाथ यात्रा से जुड़ा हुआ। जैसे कि यहाँ ऊपर लिखा हुआ है यात्री निवास। जब अमरनाथ यात्रा शुरू होती है तो लोग यहाँ पर आकर रुकते हैं और ये एक तरह का मतलब रहने वाली जगह हो गई, क्योंकि यहाँ से बालटाल लगभग 15 किलोमीटर 16 किलोमीटर है जहाँ से चढ़ाई शुरू होती है। तो यहाँ से गाड़ी लेकर जाती है अमरनाथ यात्रा के लिए। जब लोग यात्री यहाँ पर रुकते हैं, ये जो आप घर देख रहे हैं जिनकी छतों पर अभी बर्फ़ जमी हुई है पूरी तरह, लोग यहाँ पर रुकते हैं और यहाँ से जाते हैं अमरनाथ यात्रा के लिए। और यहाँ से लगभग 3 किलोमीटर दूर हेलीपैड भी बना हुआ है। जो लोग हेलीकॉप्टर से जाना चाहते हैं वो हेलीपैड के लिए जाते हैं और जो पैदल जाना चाहते हैं वो बालटाल के लिए जाते हैं। और ये जगह भी मैं आपको थोड़ा सा अंदर से दिखाना चाहूँगा कि ये किस तरह का बना हुआ है। बहुत ही खूबसूरत से जो घर हैं वो यहाँ पर बने हुए हैं। छतों के ऊपर बहुत मोटी मोटी लेयर बर्फ़ की जमी हुई है और नीचे भी पूरा बर्फ़ का एरिया जो है वो जमा हुआ है।
सोनमर्ग के सभी स्थानों को एक्सप्लोर करने के बाद हम वापस से श्रीनगर आ चुके हैं अपने होटल रूम में, और इसी के साथ हमारे इस ट्रिप के तीसरे दिन का अंत होता है। आज है हमारे इस ट्रिप का फोर्थ डे और आज हम एक्सप्लोर करने जा रहे हैं जम्मू और कश्मीर की राजधानी श्रीनगर को।
अब हम देखने जा रहे हैं श्रीनगर की सबसे फेमस प्लेस जिसका नाम है डल लेक, जिसे डल झील के नाम से भी हम जानते हैं, जहां पर कई सारी बॉलीवुड मूवीज़ की शूटिंग हुई है। और ये हैं शिकाराज जो कि डल लेक में चलती हैं। इनको हाथ से चलाया जाता है और इससे ही हम डल लेक में घूमते हैं। डल लेक काफ़ी बड़ा है, काफ़ी सारे किलोमीटर्स के अंदर ये फैला हुआ है। इसके अंदर लोकल मार्केट्स हैं, लोगों के घर हैं और सामने की ओर आप देखेंगे तो कई सारी हाउस बोट्स आपको नज़र आएंगे। तो चलिए अब हम चलते हैं शिकारा राइड के लिए। इसके चार्जेस क्या होते हैं वो भी मैं आपको क्लियर करूंगा। तो शिकारा राइड हमारी शुरू हो चुकी है और हमारे साथ सर हैं जो कि अभी हमें शिकारा राइड के बारे में और डल लेक के बारे में थोड़ी जानकारी देंगे।
इस लेक का नाम है main part of open Dal lake, सबसे बड़ा लेक, 32 खुला ओपन डल लेक।
मतलब खुला डल लेक, ओपन डल,
कम से कम ये 32 किलोमीटर आता है राउंड में। कम से कम इसमें घूमने में लगता है 1 डे, पूरे एक दिन लगता है पूरे घूमने में।
एक दिन अगर पूरा लगाना हो तो
अब पूरा लगाना हो तो एक दिन ज़्यादा ही लगेगा, एक दिन ज़्यादा ही लगेगा।
इस हाथ वाली बोट से ना, हाथ वाले शिकारा,
हाँ हाँ, हाथ वाले शिकारे को दिसंबर जनवरी में किसी किसी साल पूरा लेक फ्रीज भी हो जाता है, किसी किसी साल पूरा जम जाता है।
ओ जम जाता है, हाँ
स्केटिंग क्रिकेट खेलते थे इसके ऊपर, इतना जम जाता है, पूरा पत्थर जैसा बनता है।
इतना जम जाता है। ओके।
यहाँ पे जो जो पिक्चर बन गए वो जब जब फूल खिले, कश्मीर की कली, आरज़ू, जब तक है जहाँ, हैदर, मिशन कश्मीर, वो यहीं पे शूट हुआ था। बहुत सी पिक्चरें यहाँ पे बन गए थे।
जी जी जी।
यहाँ पे जो अंदर है, यहाँ पे गांव है, यहाँ पे करते हैं ज़्यादा विंटर में कढ़ाई का काम, हैंडलूम ज़्यादा करते हैं, पश्मीना शॉल साड़ी यहाँ पे बनाते हैं, खुद खुद डालते हैं मार्केट में। यहाँ जो मेन मार्केट आता है फ्लोटिंग मार्केट और मीना बाज़ार, जहाँ वो यहाँ वो गवर्नमेंट शॉप है।
अभी हम हाउस बोट को थोड़ा सा पास से देखने की कोशिश करेंगे। हमारे पास में चल रही है एक हाउस बोट। हाउस बोट मतलब एक ऐसी बोट जिसके ऊपर आपको बिल्कुल होटल जैसी सुविधाएं मिलती हैं। इसमें कमरे होते हैं, इसमें किचन होता है, टॉयलेट, लेटरिन, बाथरूम सब कुछ इसी के अंदर होता है। जैसे कि हम होटल में रहते हैं उसी तरह की सुविधा इस हाउस बोट में होती है। तो अगर आप श्रीनगर आते हैं, कश्मीर आते हैं, तो हाउस बोट का भी मज़ा आप ले सकते हैं। ये एक डिफरेंट एक्सपीरियंस होता है। हालांकि यहाँ की जो हाउस बोट्स होती हैं वो स्टिल होती हैं, यानी कि खड़ी होती हैं। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं ये बैम्बूज या फिर जो स्टिक्स लगा करके इन हाउस बोट को एक जगह पर रख दिया गया है। ये हाउस बोट मूव नहीं करती। जैसे कि केरला में हम देखते हैं एलपी के अंदर कि हाउस बोट्स मूव करती हैं और फिर बाद में उनको किनारे पे लगाते हैं। पर यहाँ पर ऐसा है कि जो हाउस बोट्स हैं वो स्टिल रहती हैं, खड़ी रहती हैं। जितनी भी हाउस बोट हैं वो मूव नहीं करती।
अगर आपको हाउस बोट तक आना है तो आपको शिकारा लेनी होगी या कोई दूसरी बोट, वो जो कि आपको हाउस बोट तक छोड़ के जाएगी और लेने आएगी, यानी कि आप हाउस बोट के थ्रू किनारे पर नहीं जा सकते, एक बोट की सहायता की आपको ज़रूरत होती है। शिकारा राइड करते हुए अब हम पहुंच चुके हैं एक लोकल मार्केट में, जिसे फ्लोटिंग मार्केट कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे सारी दुकानें बोट्स में लगाई गई हैं। ये कोई ज़मीन नहीं है, ये एक तरह की बोट है, जो कि आगे आपको ऐसा लग रहा होगा कि जैसे ये दुकानें हैं, लेकिन बोट की शेप में दुकानें बनाई गई हैं, जो कि पानी में तैरता हुआ बाज़ार है। इसकी स्पेशल चीज़ ही यही है कि नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे जो बैम्बूज़ वगैरह हैं, जो बांस है या फिर जो लकड़ियाँ हैं, उसके ऊपर ये बोट्स को खड़ा किया गया है, या फिर एक बेस बनाकर, पानी के ऊपर बेस बनाकर इन दुकानों को इंस्टॉल किया गया है। तो अगर आप यहाँ आते हैं तो यहाँ शॉपिंग वगैरह भी कर सकते हैं। डल झील में जब आप शिकारा राइड करेंगे और इस तरह के जो विलेज वाले एरियाज़ में आएंगे जहाँ पर मीना बाज़ार है, लोगों के घर हैं, तो आपको एक अलग ही फीलिंग आएगी। ऐसा लगेगा कि आप किसी अलग जगह पर आ चुके हैं, किसी अलग दुनिया में आ चुके हैं, क्योंकि ये फीलिंग बहुत यूनिक है, क्योंकि हर जगह इस तरह के मार्केट्स नज़र नहीं आते, क्योंकि एक तरह का फ्लोटिंग मार्केट है पूरी तरह से, जहाँ पे लोग फ्लोटिंग तरीके से आवागमन कर रहे हैं, रह रहे हैं, तो एक अलग ही फीलिंग आपको यहाँ पर आएगी। अभी जो हमने शिकारा राइड करी वो घाट नंबर 7 से करी थी। अगर आप इसी तरह का नज़ारा चाहते हैं तो घाट नंबर 7, 8, 9 तक कुछ इसी तरह का नज़ारा नज़र आता है, तो अगर आप चाहें तो यहाँ से कर सकते हैं। अब बात करते हैं चार्जेस के बारे में कि हमें कितना चार्ज देना पड़ा था शिकारा राइड के लिए। हमें 1500 रुपये लगे थे एक घंटे के लिए, क्योंकि हम 5 व्यक्ति थे। यहाँ पर गवर्नमेंट रेट्स लगाई गई हैं, इस तरह का पूरा चार्ट है जिसमें कि अलग अलग सवारी के हिसाब से अलग अलग रेट्स यहाँ पर मैंशन की गई हैं और घंटे का रेट्स होते हैं कि अगर हम शिकारा राइड करना चाहते हैं तो इस तरह से यहाँ घंटे पे रेट्स लिखी हुई हैं, 900 रुपये, 800 रुपये, कौन कौन से पॉइंट आप कवर करना चाहते हैं शिकारा से, वो उसके लिए यहाँ पे रेट्स लिखी हुई हैं और कौन से घाट से कौन से घाट तक के लिए रेट है वो भी सारी चीज़ें यहाँ पर मेंशन की गई हैं। तो आप रेट चेक कर लें और उसके बाद शिकारा राइड के लिए जा सकते हैं। श्रीनगर में अब हम आ चुके हैं मुग़ल गार्डन चश्मा शाही को देखने। कई लोग इसे चश्मे शाही भी बोलते हैं, लेकिन इसका एक्चुअल प्रोनाउंसिएशन है चश्मा शाही, जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ भी है। और इस गार्डन के एंट्रेंस पे ही हम देख सकते हैं कि काफ़ी सारी स्नो है जो कि ऊपर की ओर नज़र आ रही है। और ये है इस गार्डन का एंट्रेंस और यहाँ से इसका टिकट मिलता है। टिकट का मूल्य है 24 रुपीज़
फॉर एडल्ट, और अगर बच्चे आपके साथ हैं तो उनका जो चार्ज लगता है वो 12 रुपये के हिसाब से टिकट लगता है। और इस गार्डन का जो एंट्री टाइमिंग है वो सुबह 9 बजे से सनसेट तक है, यानी कि जब तक सनसेट नहीं हो जाता तब तक आप यहाँ पर घूम सकते हैं। तो चलिए अंदर चलते हैं और इस गार्डन को अंदर से देखते हैं। अब हमने प्रवेश कर लिया है चश्मा शाही मुग़ल गार्डन के अंदर। ये गार्डन सबसे छोटा मुग़ल गार्डन है। जो सबसे बड़ा है वो है शालीमार बाग, जो दूसरे नंबर का आता है वो है निशात गार्डन, और तीसरे नंबर का है चश्मा शाही। और ये गार्डन किस वजह से फेमस है वो जगह मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये गार्डन एक स्प्रिंग की वजह से फेमस है, यानी कि यहाँ पर एक प्राकृतिक पानी का स्रोत है जिसे झरना भी हम बोल सकते हैं, और वो झरना थोड़ा पवित्र झरना माना जाता है और इसमें हमेशा पानी आता रहता है, ये ऐसा कहा जाता है। और अभी भी जैसे ये फरवरी का महीना है तो यहाँ पर आपको पानी नज़र आएगा। वैसे पानी का जो फ्लो है वो ज़्यादा होना चाहिए था, लेकिन इस साल स्नो कम गिरी है तो उस वजह से पानी का लेवल कम है। अदरवाइज़ इसका पानी का फ्लो काफ़ी रहता है और फिर पानी जो ओवरफ्लो होते हुए इन चैनल्स के थ्रू नीचे की ओर जाता है। ये इस गार्डन की खास बात है। चश्मा मतलब होता है वाटर का सोर्स, मतलब वो एक झरना बोल सकते हैं उसको, तो चश्मा शाही। श्रीनगर में अब हम देखने जा रहे हैं परी महल को, जिसे परियों के महल के नाम से भी जाना जाता है। ये जब हम चश्मा शाही गार्डन देखते हैं तो उससे 2.5 किलोमीटर ऊपर की ओर जब हम और चढ़ाई करते हैं तो आता है परी महल। तो चलिए अब इसे अंदर से देखते हैं। परी महल के अंदर हम आ चुके हैं। ये महल ज़्यादा बड़ा तो नहीं है, लेकिन ये जो पुराने स्ट्रक्चर है, जो मुग़ल कालीन यहाँ पर ये महल बनाया गया था वो नज़र आता है। जो मुग़ल आर्किटेक्चर है उसे आप परी महल के अंदर देख सकते हैं। यहाँ आप ऊपर आएंगे तो कुछ इस तरह का कुंड भी आपको नज़र आएगा। मे बी शायद पुराने टाइम पे यहाँ फाउंटेन्स चलते हैं, लेकिन अभी फाउंटेन ऑन नहीं है। और यहाँ थोड़ी स्नो भी है और नीचे का जो एरिया है आप देख सकते हैं वहाँ तक। ये ज़्यादा बड़ा महल नहीं है, मतलब वो एक फ्लोर हो गया, एक फ्लोर ये हो गया, एक थोड़ा सा ऊपर की साइड है। और हर सतह के नीचे जाने के लिए या ऊपर जाने के लिए कुछ इस तरह के सुरंगनुमा रास्ते बनाए गए हैं, जिन्हें हम टनल्स बोल सकते हैं। लेकिन ये ज़्यादा बड़े टनल्स नहीं है, लेकिन छोटे छोटे एक तरह से सुरंगनुमा रास्ते हैं जिनसे हम एक लेवल से दूसरे लेवल तक जा सकते हैं। तो अब इस टनल को पार करके हम जो नीचे वाला, जो बेस वाला इसका सतह है, यानी कि सबसे नीचे वाली लेयर परी महल की, वहाँ पर पहुँच चुके हैं, जहाँ पर भी सेम उसी तरह का नज़ारा नज़र आता है जैसा कि ऊपर दिखाई देता है। परी महल में अगर आप चाहें तो इस तरह से कश्मीरी ड्रेस पहनकर फ़ोटोज़ भी क्लिक करवा सकते हैं। यहाँ पर कुछ स्टॉल्स हैं जो लोग इस तरह की ड्रेसेस प्रोवाइड करते हैं और साथ ही आपके पिक्चर्स भी क्लिक कर देते हैं।
Srinagar के एक प्रसिद्ध मंदिर में अब हम दर्शन के लिए चल रहे हैं, जो कि है श्री शंकराचार्य जी टेम्पल। यहाँ तक एक पॉइंट तक तो गाड़ी आती है, लेकिन उसके बाद कुछ इस तरह की सीढ़ी वाला रास्ता है और ये सीढ़ियाँ के जो नंबर है वो लगभग 250 सीढ़ियाँ ये हैं, जिन्हें चढ़ के हमें ऊपर की ओर जाना होता है मंदिर में दर्शन के लिए। तो चलिए आगे चलते हैं और करेंगे मंदिर में दर्शन और वहाँ से देखेंगे जो व्यू नज़र आता है श्रीनगर का। तो फाइनली अब हम पहुंच चुके हैं श्री शंकराचार्य जी मंदिर के यहाँ और यहाँ पर शंकराचार्य जी की प्रतिमा भी स्थापित है जिनके हम दर्शन कर सकते हैं। और साथ ही में है भगवान भोलेनाथ का मंदिर, जिन्हें जेठेश्वर महादेव के नाम से जाना जाता है। श्री शंकराचार्य जी मंदिर से हम नीचे की ओर देखेंगे तो श्रीनगर का बेहद खूबसूरत नज़ारा नज़र आता है। यहाँ से आप देखेंगे तो पूरा श्रीनगर आपको एक साथ नज़र आएगा। बीच में आप देखेंगे तो डल लेक है, जो कि श्रीनगर की सबसे फेमस प्लेस है। और जो डल लेक के बीच में आपको घर नज़र आ रहे हैं ये कुछ और नहीं हाउस बोट्स हैं, जो कि डल लेक के बीचों बीच यहाँ पर मौजूद हैं। और साथ ही कई शिकाराज भी साथ में नज़र आ रही हैं। और दूर तक देखेंगे तो पूरा का पूरा श्रीनगर नज़र आता है। और साइड में देखेंगे तो ये जो झेलम नदी है वो नज़र आती है, जो कि श्रीनगर से होते हुए बहती है। मंदिर के जस्ट पास में ही बनी है जगत गुरु श्री शंकराचार्य जी की तपस्या स्थली, जहाँ पर भी हम दर्शन कर सकते हैं। और ये थोड़ा इस तरह से गुफानुमा आकृति में बनी हुई है। श्रीनगर में अब हम आ चुके हैं सबसे बड़े मुगल गार्डन को देखने, जिसका नाम है शालीमार बाग। यहाँ पीछे भी लिखा हुआ है मुगल गार्डन शालीमार, और ये यहाँ का एंट्री गेट है। यहाँ पर एंट्री करने के लिए हमें टिकट परचेज़ करना होता है 24 रुपीज़ पर पर्सन का अगर आप एक एडल्ट हैं, और अगर आपके साथ बच्चे हैं तो उनका टिकट लगता है 12 रुपये पर पर्सन के हिसाब से। तो चलिए अंदर चलते हैं। टिकट परचेज़ करने के बाद अब हमने प्रवेश कर लिया है शालीमार बाग के अंदर। आप हमारे पीछे देख पाएंगे ये बाग का पूरा एरिया है और यहाँ जो प्लांटेशंस किए गए हैं वो बिल्कुल सिमेट्री में किए गए हैं। और साथ ही यहाँ पर आप इस तरह का महल नुमा स्ट्रक्चर भी देखेंगे। थोड़ा सा महल के पीछे आएंगे, मतलब इस बाग के पीछे आएंगे तो आपको ये महल नज़र आएगा। इस महल को अंदर से भी आपको मैं दिखाऊंगा। लेकिन इस बाग की खास बात यह है कि कई सारी बॉलीवुड मूवी की शूटिंग यहाँ पर हुई है, कई सारे सॉन्ग्स की शूटिंग यहाँ पर हुई है। और अब हम आ चुके हैं इस महल के अंदर। यहाँ ऊपर की तरफ छत पे भी देखेंगे तो बहुत खूबसूरत कारीगरी की गई है। ये पुराने समय की ही पेंटिंग्स हैं और कारीगरी है जो यहाँ पे की गई है। और साथ ही अंदर आए तो गोल्ड वर्क दिखाई देता है, गोल्ड पॉलिश वाला जो काम है, और ये उसी ज़माने का है, मुग़ल कालीन ज़माने का। और इस बाग के बारे में मैं आपको कुछ इम्पॉर्टेंट जानकारी भी देना चाहूँगा कि जो ये शालीमार बाग है ये जहांगीर ने बनवाया था अपनी बेगम मेहरुनिसा के लिए, जिसे नूर जहां के नाम से भी जाना जाता है। तो उनके लिए बनाया गया था, जिसे प्यार का बगीचा भी हम बोलते हैं। और यहाँ से आप देख सकते हैं ये शालीमार बाग का एंडिंग पॉइंट है। यहाँ पीछे की साइड देखेंगे तो वो दीवार नज़र आएगी, जो कि इसको एक तरह से बाउंड्री है एक तरह की इसकी, क्योंकि हम बिल्कुल पीछे आ चुके हैं शालीमार बाग के। यहाँ से इस साइड भी देखेंगे तो आपको गार्डन नज़र आएगा, और इस साइड भी अगर देखते हैं तो यहाँ गार्डन है। और ये जो महल जिस पे हम चल रहे हैं इसके चारों तरफ इस तरह के फाउंटेन्स हैं, यानी कि ये जो महल है ये पानी से घिरा रहता है। जब भी ये फाउंटेन्स चलते हैं तो यहाँ का नज़ारा देखने लायक होता है। डल लेक के किनारे किनारे आगे बढ़ते हुए अब हम आ चुके हैं एक और मुग़ल गार्डन को देखने, जिसका नाम है मुग़ल गार्डन निशात, जिसे निशात बाग के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पर एंट्री करने का शुल्क लगता है 24 रुपीज़ पर एडल्ट का, और अगर बच्चे आपके साथ हैं तो उनका मूल्य लगता है 12 रुपये पर पर्सन के हिसाब से। तो अब हमने प्रवेश कर लिया है निशात बाग के अंदर, जो कि एक मुग़ल गार्डन है। और अभी एक ऐसे प्लेस पर हम खड़े हुए हैं जहां से एक सिमेट्री दिखती है इस बाग की, जैसे कि आप देख पाएंगे कि जो पेड़ पौधे भी लगे हुए हैं बिल्कुल एक सिमेट्री, एक सीध में लगाए गए हैं। और मैं आपको इस बाग के बारे में थोड़ी चीज़ें इंपॉर्टेंट बताना चाहूँगा कि इस बाग का निर्माण करवाया गया था नूर जहाँ के बड़े भाई आसिफ खान ने 1633 यानी कि 1633 के अंदर इस बाग का निर्माण करवाया गया था। हालांकि अभी इस मौसम में जब हम यहाँ फरवरी के अंदर विज़िट कर रहे हैं तो यहाँ पर ज़्यादा ग्रीनरी नज़र नहीं आ रही है, ना ही यहाँ पर फूल नज़र आ रहे हैं। लेकिन जब आप यहाँ पर गर्मियों के टाइम पर आते हैं या फिर फरवरी के बाद जब बर्फ़बारी ख़त्म हो जाती है उसके बाद आते हैं, तो यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा ग्रीनरी नज़र आएगी इस पूरे गार्डन के अंदर, और बहुत खूबसूरत ये गार्डन लगता है।
Kashmir जन्नत।
अब हम पहुंच चुके हैं श्रीनगर की सबसे ज़्यादा पॉपुलर और मेन जगह पर, जिसका नाम है लाल चौक। हमारे पीछे आप देख पा रहे होंगे घंटाघर, जो कि बहुत ज़्यादा फेमस है। कई बार हम टीवीज़ में भी देखते हैं, न्यूज़ पे भी देखते हैं, तो यही घंटाघर दिखाया जाता है। और ये जो लाल चौक है ये मेन मार्केट एरिया है श्रीनगर का। जैसे कि आप हमारे साथ देख पाएंगे कि पीछे कई सारी दुकानें हैं। हालांकि अभी हम यहाँ रात को आए हैं तो अधिकतर दुकानें बंद हो चुकी हैं, लेकिन यहाँ पर जब दिन में आते हैं तो पूरा लोकल मार्केट आप देख सकते हैं। और दूर तक देखेंगे तो यहाँ दुकानें ही दुकानें आपको नज़र आएंगी, मार्केट ही मार्केट है। और ये जगह मतलब एक तरह से लाल चौक इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि बहुत सारे रास्ते इस जगह से जुड़ते हैं। ये इधर भी रास्ता जाता है, सामने भी जाता है, पीछे की ओर भी जाता है, मतलब एक तरह का चौराहा भी इसको बोल सकते हैं और एक सर्कल बोल सकते हैं, जो कि टूरिस्ट के बीच में बहुत ज़्यादा फेमस है।
अब हम पहुंच चुके हैं श्रीनगर की एक होली प्लेस पर, जिसका नाम है हज़रत बल श्राइन, जो कि आप हमारे पीछे देख पाएंगे। ये मुस्लिम्स में एक बहुत ही पवित्र स्थान है क्योंकि यहाँ पर मोहम्मद साहब के दाढ़ी का बाल रखा गया है। इस वजह से इसे पवित्र स्थान माना जाता है और मुस्लिम्स में ये एक होली प्लेस है।
श्रीनगर में आप ट्यूलिप गार्डन को भी एक्सप्लोर कर सकते हैं, जहां पर आप कई सारे रंग बिरंगे ट्यूलिप फ्लावर्स को देखेंगे। लेकिन ट्यूलिप गार्डन के बारे में एक ख़ास बात है कि ये साल में एक सवा महीने के लिए ही ओपन होता है और वो समय है मार्च का आखिरी हफ्ता और अप्रैल महीना। इसी के आसपास ट्यूलिप गार्डन ओपन होता है हर साल और इस दौरान कई सारे टूरिस्ट ट्यूलिप गार्डन को देखने के लिए श्रीनगर आते हैं। हमारे पहलगाम टूर की शुरुआत होती है श्रीनगर से। अभी हम निकलेंगे श्रीनगर से पहलगाम के लिए, जिसका डिस्टेंस है लगभग 90 किलोमीटर्स का। लेकिन निकलने से पहले मैं आपको हमारे होटल रूम में कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ दिखाना चाहूँगा। अभी ये जो बेड आप हमारा देख रहे हैं, इसके नीचे इलेक्ट्रिक ब्लैंकेट्स लगाए गए हैं, जिससे कि बिजली की सहायता से इस बिस्तर को गर्म किया जा सकता है। अब होटल रूम से चेकआउट करने के बाद हम निकल पड़े हैं पहलगाम के लिए। ये रास्ता भले ही 90 किलोमीटर्स का है, लेकिन इस पूरे रास्ते में हमें कई सारे व्यू पॉइंट्स नज़र आते हैं।
पहलगाम के टूरिस्ट प्लेसेस को घूमने से पहले मैं आपको एक इम्पॉर्टेंट चीज़ क्लियर करना चाहूँगा।
कि पहलगाम में जो आपका व्हीकल है जिससे आप पहलगाम तक पहुँचे हैं या फिर आप कश्मीर में घूम रहे हैं, वो व्हीकल आप पहलगाम में यूज़ नहीं कर सकते। यहाँ पर आपको यूनियन की गाड़ी अलग से बुक करनी होती है। जैसे कि यहाँ पर रेट लिस्ट भी लगाई हुई है, यूनियन की रेट है अलग अलग गाड़ी के अनुसार। जैसे कि अगर आप एनोवा बुक करते हैं, टवेरा बुक करते हैं या सुमो गाड़ी यूज़ करते हैं, इटोज़ यूज़ करते हैं, सबकी अलग अलग रेट लिखी हुई है। और साथ ही यहाँ पर लिखा हुआ है कि कौन कौन से प्लेसेस आप घूमते हैं, मतलब जैसे कि आरू वैली, चंदनवाड़ी और बेताब वैली, अगर आप ये घूमते हैं तो उसके हिसाब से हर गाड़ी की रेट लिखी हुई है। तो इस हिसाब से आप गाड़ी बुक करके यहाँ पर घूम सकते हैं, लेकिन अपनी गाड़ी आप यूज़ नहीं कर सकते। सर से मैं जानना चाहूँगा ऐसा क्यों होता है, क्योंकि अपनी गाड़ी यूज़ करना हर जगह तो अलाउड है, यहाँ पर ऐसा क्या है?
यहाँ पे ऐसा ना कि यहाँ के लोगों के लिए भी यही रोज़गार है। अगर बाहर की गाड़ियाँ यहाँ आएंगी, वही साइट सीन कराएंगी, तो यहाँ के लोग क्या खाएंगे फिर? तो उनके लिए ये रोज़गार बनाया है कि भाई उस गांव में जितनी भी गाड़ियाँ आएंगी तो यही घुमाएंगे।
पहलगाम यूनियन से हमने एक इको गाड़ी बुक करी है पहलगाम को घूमने के लिए और सबसे पहले हम चल रहे हैं आरू वैली को देखने और इसके बाद भी कई सारे इंटरेस्टिंग प्लेसेस हैं जिन्हें हम देखेंगे।
तो फाइनली 12 किलोमीटर का खूबसूरत रास्ता एंजॉय करते हुए अब हम पहुंच चुके हैं आरू वैली, जो कि कुछ इस तरह की नज़र आती है। अभी मैं आपको इस तरह का पोर्शन दिखा रहा हूं, लेकिन इस साइड अगर आप देखेंगे तो आपको पूरा वैली व्यू एक्चुअल में नज़र आएगा। यहाँ से आप देख सकते हैं स्नो कैप्ड माउंटेन्स, यानी कि बर्फ़ से ढके हुए पूरे पहाड़, और जो ये पेड़ इसके ऊपर नज़र आ रहे हैं ये सभी पाइन ट्रीज़ हैं और पूरा का पूरा जंगल हमारे साथ नज़र आ रहा है। कुल मिला के हम एक वैली के बीच में आ चुके हैं, एक ऐसी घाटी के बीच में जो कि पूरी तरह बर्फ़ से ढकी हुई है। और यहीं पास में एक हट बना हुआ है, घर बना हुआ है, जहां पर दिलीप कुमार की कर्मा मूवी की शूटिंग हुई थी। अभी तो इसको होटल के अंदर कन्वर्ट कर दिया गया है, लेकिन पुराने टाइम पर ये एक शूटिंग लोकेशन थी।
अपने ट्रिप में आगे बढ़ते हुए अब हम चल रहे हैं बेताब वैली के लिए, जिसका डिस्टेंस आरू वैली से लगभग 18 से 20 किलोमीटर का है।
अब हम पहुंच चुके हैं बेताब वैली, जिसका पुराना नाम था होगन वैली। लेकिन जब यहाँ एक मूवी की शूटिंग हुई जिसका नाम था बेताब, 1983 के अंदर ये शूटिंग हुई थी, तो उस शूटिंग के बाद इस वैली का नाम बेताब वैली रख दिया गया। ये अंदर से देखने के लिए बहुत खूबसूरत स्थान है, एक तरह का गार्डन हम इसको बोल सकते हैं, बड़ा सा गार्डन जिसमें आपको काफ़ी सारी स्नो नज़र आएगी। और अगर आप समर्स के टाइम पर यहाँ आते हैं तो दूर दूर तक ग्रीनरी आपको नज़र आएगी। काफ़ी अच्छा स्पॉट है ये। लेकिन यहाँ पर एंट्री करने का जो शुल्क लगता है 100 रुपीज़ पर पर्सन का लगता है, और अगर आपके साथ 6 से 12 साल के बच्चे हैं तो उनका चार्ज लगता है 50 रुपीज़ पर पर्सन का। बेताब वैली में अंदर की साइड काफ़ी स्नो है, तो उसके लिए आप यहाँ पर इस तरह के जूते ले सकते हैं, स्नो बूट्स, जिनका चार्ज लगता है 50 टू 100 रुपीज़ का। और अंदर की साइड काफ़ी सारे इस तरह के पेड़ हैं जिनके बीच में आप घूम करके काफ़ी अच्छा टाइम स्पेंड कर सकते हैं।
बेताब वैली से आगे बढ़ते हुए हम चल रहे हैं चंदनवाड़ी के लिए, जिसका डिस्टेंस बेताब वैली से लगभग 10 किलोमीटर्स का है।
फाइनली अब हम पहुंच चुके हैं चंदनवाड़ी के मुख्य पॉइंट पर, जहां से अमरनाथ यात्रा की शुरुआत होती है। यहाँ पर आप एक बोर्ड देख सकते हैं जिस पे नीचे ही नीचे लिखा हुआ है होली केव, जो कि 32 किलोमीटर यहाँ से रह जाती है। यानी कि जो अमरनाथ की पवित्र गुफा है वो यहाँ से 32 किलोमीटर रह जाती है। यहाँ से चढ़ाई शुरू होती है। एक तरह से ये बेस कैंप है अमरनाथ गुफा के लिए। मतलब जो लोग अमरनाथ यात्रा करते हैं वो इसी रास्ते से होकर चढ़ाई करते हैं और जाते हैं अमरनाथ यात्रा के लिए। और जो पवित्र शेषनाग झील है वो यहाँ से 12 किलोमीटर रह जाती है, यहाँ बोर्ड पर लिखा हुआ है। और सारे डिस्टेंस जो जो भी स्थान बीच में पड़ते हैं उन सभी जगहों का डिस्टेंस यहाँ पर लिखा हुआ है। चंदनवाड़ी के मुख्य पॉइंट से थोड़ा सा आगे बढ़ के मैं आया हूँ और ये है पहली सीढ़ी अमरनाथ यात्रा की। यहाँ से आगे बढ़ते हुए यात्री जाते हैं अमरनाथ यात्रा के लिए। और इसी के साथ एक इम्पॉर्टेंट चीज़ बताना चाहूँगा कि अमरनाथ यात्रा के लिए दो स्थान हैं जहाँ से जाया जाता है। एक तो चंदनवाड़ी जहाँ पर अभी हम खड़े हैं, ये पहलगाम से रास्ता जाता है कुल मिला के, और यहाँ से 32 किलोमीटर दूर है अमरनाथ गुफा। और दूसरा स्थान है सोनमर्ग, जहां से जाया जाता है अमरनाथ यात्रा के लिए। सोनमर्ग में एक स्थान है जिसका नाम है बालटाल, वहां से यात्रा सिर्फ 14 किलोमीटर रह जाती है, 14 किलोमीटर यात्रा रह जाती है। वो वाली जो जगह है वो थोड़ी खड़ी चढ़ाई वाली है, ये वाला थोड़ा मतलब कम चढ़ाई वाला रास्ता है लेकिन 32 किलोमीटर का है, और वो वाला रास्ता शॉर्ट है लेकिन बहुत खड़ी चढ़ाई वाला है। तो आप अमरनाथ यात्रा अगर कभी प्लान करते हैं तो दोनों में से किसी भी रास्ते से जा सकते हैं। Pahalgam में जिस होटल में हम रुकने वाले हैं उस होटल का रूम टूर मैं आपको देना चाहूँगा। ये हमारा रूम है इस होटल का, और ये अंदर से देखने में आप देखेंगे तो बहुत खूबसूरत है और पूरी तरह वेल मेंटेन्ड है, मतलब साफ़ सफाई का पूरी तरह ख्याल रखा गया है इसमें। और साथ ही यहाँ से आप बाहर का नज़ारा देखिए, जो पहाड़ हैं वो नज़र आते हैं और साथ ही पहाड़ के साथ जो बर्फ़ जमी हुई है वो नज़र आती है। नीचे की साइड लोकल मार्केट है और साथ ही इसका जो टॉयलेट एरिया है वो भी काफ़ी साफ़ सुथरा है और टीवी एक काफ़ी बड़ी साइज़ का यहाँ लगाया हुआ है। नीचे एक फ्रिज दिया गया है अगर आप कुछ रखना चाहते हैं नीचे की साइड। और जो टॉयलेट एरिया है वो बिल्कुल साफ़ सुथरा है, यहाँ तक कि ये लिखा हुआ है सैनिटाइज्ड फॉर your protection, मतलब प्रॉपरली साफ़ सफाई का इस होटल में ख्याल रखा गया है। Pahalgam में एक बहुत ही पवित्र स्थान पर हम पहुंच चुके हैं जिसका नाम है ममलेश्वर महादेव मंदिर। एक्चुअल में ये मंदिर आप देखेंगे बाहर से तो छोटा ही नज़र आएगा, लेकिन ये बहुत ही पौराणिक मंदिर है। इसका स्ट्रक्चर अगर आप देखेंगे तो आपको नज़र आएगा कि ये बहुत पुराना मंदिर है और इस मंदिर से जुड़ा जो इतिहास है वो आपको जानने में और ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगेगा। मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहूँगा, ये मंदिर वो स्थान है जहाँ पर गणेश जी को जो हाथी का सिर है वो लगाया गया था। यहाँ पर माता पार्वती ने गणेश जी का निर्माण किया था चंदन से, और जब उनको द्वारपाल के रूप में खड़ा किया था तो यहीं पर शिव जी आए थे और उन्होंने गणेश जी का सिर अलग कर दिया था। और उसके बाद गणेश जी को जो हाथी का सिर है वो इसी स्थान पर लगाया गया था। और वो स्थान कौन सा है मैं थोड़ा सा दिखाना चाहूँगा आपको। यहाँ पर कुछ कुंड बने हुए हैं और ये जो कुंड है ये वाला, यहाँ पर ऐसा बताया जाता है कि यही वो स्थान है जहाँ पर गणेश जी को हाथी का सिर लगाया गया था। और ये मतलब प्राकृतिक कुंड है, यहाँ से पानी इसमें गिरता है और यहाँ पर भी प्राकृतिक कुंड है, जो बर्फ़ पिघलती है या फिर बारिश होती है तो ये प्राकृतिक रूप से ये कुंड भर जाते हैं। और साथ ही ये जो कुंड है यहाँ पर वो थोड़ा और ज़्यादा स्पेशल है क्योंकि इसमें पानी नीचे की ओर से निकलता है, मतलब इसमें कोई पानी भरने नहीं आता, ये पानी नीचे की ओर से अपने आप ही निकलता रहता है और ये कुंड हमेशा इसी तरह से भरा रहता है। और अब मैं चलूँगा मंदिर के अंदर और आपको मंदिर के अंदर का नज़ारा दिखाता हूँ और भगवान के दर्शन हम करते हैं यहाँ से। यहाँ शूज़ हमें खोलने होंगे और फिर आते हैं मंदिर के अंदर। तो अब मैं मंदिर के अंदर आ चुका हूँ। यहाँ पर भगवान भोलेनाथ का शिवलिंग विराजमान है जिनके हम दर्शन कर सकते हैं। और इस मंदिर की एक और ख़ास बात यह है कि यहाँ पर दो मुंह का नंदी है। आप देख सकते हैं पूरे भारत में दो मुंह का नंदी कहीं आपको नज़र नहीं आएगा, लेकिन ये एकमात्र ऐसा स्थान है जहाँ पर दो मुंह का नंदी है जिनके आप दर्शन कर सकते हैं। Pahalgam में एक और पवित्र स्थान है जिसे आप एक्सप्लोर कर सकते हैं, वो है गौरी शंकर टेम्पल, जो कि अभी आपको हमारे जस्ट पीछे ही नज़र आ रहा होगा। यहाँ पर अगर आप आते हैं तो दर्शन कर सकते हैं भगवान भोलेनाथ के। और ये जो प्रांगण है काफ़ी खूबसूरत लोकेशन पर है, तो यहाँ से अच्छे पिक्चर्स भी आप क्लिक कर सकते हैं।
और आज है हमारे इस ट्रिप का आखिरी दिन। हम जा रहे हैं जम्मू तवी रेलवे स्टेशन के लिए, जहां पर हमारे इस ट्रिप का समापन होगा।
तो चलिए अब जानते हैं कि ये पैकेज हमें कितने का पड़ा और इसमें क्या क्या चीज़ें इंक्लूडेड थी। ये पैकेज हमें पड़ा था 15,500 रुपये पर पर्सन के हिसाब से, और इस पैकेज के दौरान हम 4 व्यक्ति थे, यानी कि 4 लोगों के लिए हमने ये पैकेज बुक किया था। ये पैकेज आपके लिए सस्ता भी पड़ सकता है, उसके बारे में जानेंगे सर से, लेकिन इससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस पैकेज में क्या क्या चीज़ें इंक्लूडेड थी। इस पैकेज में हमें प्राइवेट कैब मिली थी सभी साइट सीन्स करने के लिए, यानी कि जितने भी स्थान हमने देखे वो सभी प्राइवेट कैब के थ्रू देखे थे। इसमें हमें 3 स्टार होटल की फैसिलिटी मिली जिसमें हमने स्टे किया था, और हमें ब्रेकफास्ट और डिनर इसी में इंक्लूडेड मिला था। लेकिन एक इम्पॉर्टेंट चीज़ बताना चाहूँगा, जो pahalgam के लिए हमने प्राइवेट कैब बुक करी थी यूनियन से, उसका चार्ज हमें अलग से देना पड़ा था 2200 रुपये गाड़ी का। वैसे गाड़ियों के चार्ज अलग अलग रहते हैं, जिस भी तरह की गाड़ी आप चूज़ करते हैं उस तरह का चार्ज आपको पे करना होता है। ये चार्ज हमें पैकेज के अलावा एडिशनल देना पड़ा था। और इस पैकेज की हमारी शुरुआत हुई थी जम्मू से और हमारा ड्रॉप भी होगा जम्मू तक। अगर आप srinagar आते हैं तो रेट्स थोड़ी डिफरेंट हो सकते हैं, लेकिन अब मैं सर से जानना चाहूँगा कि ये पैकेज सस्ता कैसे पड़ सकता है।
ये जो हमारा 15,500 का पैकेज है, ये 5 नाइट 6 डे का है। अगर जैसे मिनिमम 4 लोग होने चाहिए इसमें। अगर आप कुछ सस्ते में चाहते हैं तो इसमें थोड़ा 2 स्टार होटल आते हैं तो कम भी हो जाता है रेट। अगर आपको जैसे होटल वही चाहिए तो आप मील नहीं लो, ब्रेकफास्ट डिनर उसमें इंक्लूड ना करो, फिर भी थोड़ा पैकेज की कॉस्ट जो है कम हो जाती है।
और अगर ज़्यादा लोग आए तो
ज़्यादा लोग, ये देखो 4 और 6 लोग रहेंगे तो ये सेम कॉस्ट आएगा, उसके बाद 7 तक सेम कॉस्ट आएगा। अगर 12 लोग हो जाते हैं, 14 लोग हो जाते हैं या 20 लोग हो जाते हैं तो इसकी कॉस्ट थोड़ा और कम हो जाएगी।
और कम हो जाएगी, इस तरह से किफ़ायती पड़ सकता है।
जी, और जी कम हो सकता है। और एक चीज़ और है कि इसका सीज़न वाइज रेट जो है ऊपर नीचे हो सकता है।
जी
अभी जैसे ऑफ सीज़न है तो रेट कम होते हैं, जैसे अभी अप्रैल के बाद पीक्स डेट आ जाती है मई में, तो इनके रेट थोड़े हाई जाते हैं।
जी जी, मतलब वो छुट्टियों के टाइम,
छुट्टियों के टाइम पे क्राउड ज़्यादा होता है तो होटल्स के रेट थोड़े हाई हो जाते हैं, तो उसकी वजह से थोड़ा पैकेज कॉस्ट जो है वो थोड़ा हाई होती है।
हाँ, और हाई हो जाता है, मतलब उस टाइम पे रेट्स ऊपर हो सकती हैं, ऊपर हो सकती है, मतलब रेट ऊपर नीचे होती रहती है, होते रहते हैं।
हाँ बिल्कुल, उससे थोड़ा ऊपर हो जाएंगे जी। ऊपर नीचे होते रहते हैं, वो डिपेंड करता है कि क्लाइंट जो भी आ रहा है, जैसे आप आए तो आपकी डेट क्या है जाने की, तो उसके अकॉर्डिंग मैं उनको रेट दे सकता हूँ।
जी जी,
तो अगर वो लेना चाहे तो मैं उनको पैकेज दूंगा।
ओके। तो अगर आप भी चाहें तो Priya Travels के साथ अपना पैकेज बुक कर सकते हैं। अभी हमारे साथ विशु सर ही हैं जो कि Priya Travels के ओनर हैं, और इनके साथ अगर आप चाहें तो कांटेक्ट कर सकते हैं। इनके कांटेक्ट डिटेल्स हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, वहां से इनके साथ कांटेक्ट करके अपना ट्रैवल पैकेज बुक कर सकते हैं। Kashmir के अलावा आप और कौन कौन से पैकेजेस करते हैं?
और जैसे हमारा हिमाचल है, कुल्लू मनाली शिमला हो गया, डलहौजी धर्मशाला अमृतसर है, और यहाँ के Kashmir तो है ही है, उसके बाद उत्तराखंड भी करते हैं, राजस्थान भी करते हैं, गोवा, केरला, ये सारे पैकेज करते हैं।
मतलब काफ़ी सारी लोकेशंस हैं आपके पास।
हाँ, सारी जो रिक्वायरमेंट हो उसके हिसाब से हम सब पैकेज देते हैं।
ओके ओके, तो अगर आप चाहें तो कांटेक्ट कर सकते हैं प्रिया ट्रैवल्स के साथ।
जी।
डिस्क्रिप्शन में इनके नंबर आपको मिल जाएंगे, वहां से अपने पैकेजेस बुक कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ अपना रिव्यू नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करें। हमें कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें, इसे शेयर करें अपने दोस्तों और अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ। और अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाकर ऑल पर प्रेस कीजिए ताकि इसी तरह के वीडियो नोटिफिकेशंस आपको आगे भी मिलते रहें।
और अगर आप चाहें तो मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा Instagram ID है Aagam Singh Sisodiya, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है।